भारत की स्वतंत्रता सेनानी अब्दुल गफार खान का आज जन्म दिन है 6 फरवरी 1890 को पाकिस्तान के पेशावर में जन्म हुआ स्वतंत्रता संग्राम में भाग लेने वाले राजनेता थे गफार खान सरहदी गांधी, बादशाख खान, बादशाख खान के नाम से मशूर थे गफार खान 1919 में रॉलिट आक्ट के खिलाफ आंदोलन में गांधी जी से मुलाकात हुई खिलाफ़त आंदोलन में भी शामिल हुए 1921 में खिलाफ़त कमिटी में चुने गए जिलाध्यक्ष विद्रोह के आरोप में तीन वर्ष के लिए पहली गिरफतारी हुई राश्च्रे आंदोलनों में भाग लेने के कारण कई बार जेलों की यातनाई जेली जेल से बाहर आकर खुदाई खिदमतगार नामक संस्था की स्थापना की खुदाई खिदमतगार संस्था का प्रमुखुदेश पठानों को जोडना था खान ने पठानों को गांधी जी का अहिंसा का पाच पढ़ाया 1987 में भारत रतन से गफार खान को नमाजा गया 1988 में पाकिस्तान सरकार ने गफार खान को नजर बंद किया पेशावर में उनके घर में ही नजर बंद किये गए 20 फरवरी 1988 को पाकिस्तान के पेशावर में गफार खान का इंतकाल हुआ उनकी अंतिम इच्छानुसार उन्हें दफनाया गया जलालावाद अफगानिस्तान में